बहिए हमारे हैं चार भाई थे राम लक्षमन भरस सत्रुगन तो वहां भी एक दूसरी परंपरा में बाबरी परंपरा में भी चार भाई थे सुजा, मुराद, दारा और औरंगजेव तो एक ने बाकी तीन को खतम कर दिया था और इस पर भी उसे संतोश नहीं हुआ अपने बाप शाजहां को जेल में डाला सगे बड़े भाई दारा चिको का सर काट के थाली में सजा के अपने बाप शाजहां के पास उसने जेल में भे तो उसने का उतने में काम चलाओ तो एक फारसी का शेर है जो मुझे याद नहीं है उसका अर्थ बता देता हूं दुखी होकर अपने अंतिम समय में शाजहां ने लिखा कि तू जिंदा बाप को पानी के लिए तरसारा तुससे तो अच्छे वो काफिर हिंदू हैं जो पित राम के लिए तुसी ने लिखा है कि कहत परम पुनीत इतिहासा अंतिम जो चौपाई है सवनही होत सकल भ्रमनासा सुनिये तो सारा भ्रम का नाश हो जाएगा जैसे मैं एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कभी आपने ये बात यदपी मैं पहले भी बोल चुका हूं आप पता ये भगवान राम चारी भाई क्यों थे तीन या पांच क्यों नहीं और अगर चार भाई थे तो लच्मणी क्यों नाम के साथ जांगे बन में आब हरति ז् अब धर्म के साथ काम यानी कामना इसलिए भर्ण के पृतिक को रखे करें तो खडाओं रखे याना ou रखे या दर्म के किसी पृति को रखे तपस्या करेंगे मोक्ष पराप्त होगा और शत्रुगन अर्थ के पृतीक हैं तो इसलिए वो राजधानी में ही रहेंगे अर्थ कभी छोड़ के नहीं जा सकता इसलिए आप देखिए कहा तो याता राम लश्मन की जोड़ी मगर तुदसी बाबा ने लिखा हनुमान चालीसा में कि रगुपत कीनी बहुत बढ़ाई तुम मम प्रिय भरता ही संबाई क्यों देखिए कामना को तो धर्म सबसे प्रिय होना चाहिए लच्छमन को राम प्रिय होने चाहिए धर्म को मोक्ष और फिर मैं एक वार बात बता है यो लोग कहते हैं राजा दश्रत के तीन दानिया क्यों इसमें दो ही जुड़वा भाई हैं कौन लख् शल्या जी सतोगुड का प्रतीक हैं तो राम की मा है अर्थ और काम रजोगुड से आएगा तो सुमित्रा जी रजोगुड का प्रतीक हैं तो उनसे काम और अर्थ उत्पन होगा और केकई तमोगुड की प्रतीक है मोक्ष प्राप्त करने के लिए तमोगुड के पार जाना कह रहा हूं इसमें सबसे सुन्दर कौन था के कई तमोगोड सबसे आकरशक होता है और अक्सर उसी के पीछे बहुत सारी अनिष्ट की संभावनाएं भी छुपी रहती हूं मैं कह रहा हूं अगर थोड़ा सा गौर से पढ़ोगे तो एक एक चीज में इतना गहरा आर्थ निकलेगा कि फिर अगर एनी बेसंट ने कहा था कि for 40 years I have studied a religion by the name of Hinduism the more you study the more you love it the more you get involved more you respect it तब जाके धिरे-धिरे समझी नहीं है